हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे WI vs ENG full stats plus info, यानी वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच में जो आज शाम से आपको टेस्ट मैच सीरीज स्टार्ट होती दिख रही है उसके फर्स्ट टेस्ट की। ये भी आपको बताना चाहूंगा, कल आपको वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड वुमेन का वर्ल्ड कप से भी मैच देखने को मिल रहा है, जो वुमेन ओडीआई वर्ल्ड कप चल रहा है, उस वीडियो को भी हम शाम को कवर करेंगे। लेकिन पहले टेस्ट मैच की वीडियो, कमेंट्स ही भरे हुए थे इस मैच के लिए, अभी आपको टेलीग्राम पे शेयर भी करूंगा। बहुत अच्छा लगता है कि जब आप टेस्ट मैच के लिए इतना इंकरेज करते हो और वीडियो बनाने में मज़ा भी आता है। ग्रैंड लीग के लिहाज से बहुत सारे डिफरेंशियल पिक्स हैं, एक नहीं दो नहीं तीन चार डिफरेंशियल पिक्स हैं जिन्हें आप स्मॉल लीग में भी ले सकते हो। वो क्यों? क्योंकि भाई हर प्लेयर का लेवल इक्वल है, इसमें कोई ऐसे स्टार प्लेयर्स नहीं है other than Joe Root, Ben Stokes, Jason Holder. बहुत से मीडियोकर लेवल के प्लेयर्स हैं जो आज इक्वल लेवल पे आपको मिलेंगे, जिनका नाम उतना नहीं है लेकिन काम बहुत बड़ा कर लेते हैं। वैसे ही प्लेयर कुछ खास बनेंगे हमारे लिए ग्रैंड लीग के लिए, उनके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले अगर आप टेलीग्राम चैनल पे नहीं जुड़े हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, टॉप के कमेंट में भी आपको लिंक मिल जाएगा, जरूर टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाए, हमारा वेरीफाइड टेलीग्राम चैनल है। और यूट्यूब पे भी सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे आने वाली वीडियोस जैसे वर्ल्ड कप की वीडियोस की वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ठीक है, तो ध्यान रखना। अभी दोस्तों वेन्यू की बात करें, नॉर्थ साउंड एंटीगुआ में मैचेस हो रहे हैं। अच्छा विकेट है बल्लेबाजों के लिए, लेकिन यहाँ पे अर्ली स्पेल पे अगर बल्लेबाज विकेट दे दें तो किस्मत खराब भी हो सकती है, क्योंकि स्टार्टिंग में स्विंग काफ़ी अच्छी होती है यहाँ पे। थर्ड फोर्थ डे पे जो, क्योंकि ये ग्राउंड में कंसिस्टेंट बाउंस है, थर्ड फोर्थ डे पे स्पिनर्स भी टर्न एंड बाउंस की हेल्प लेके विकेट्स निकाल लेते हैं। बट मेजर जो आपकी प्रेफरेंस है वो सबसे पहली रहनी चाहिए फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर। कौन हुए फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर? क्रिस वोक्स हो गए, ठीक है, क्रेग ओवरटन को भी आप इस कैटेगरी में डाल सकते हो, बेन स्टोक्स को डाल सकते हो, जेसन होल्डर को डाल सकते हो, ठीक है, ये आपकी फर्स्ट प्रेफरेंस रहनी चाहिए। Then batsman जो रूट हो गए, विकेट कीपर बैट्समैन बेस्ट्रो हो गए, ये कुछ अच्छे प्लेयर्स आपके बनेंगे। हालांकि Bairstow is not expected to do wicket keeping here, ठीक है। Then spin, Jack Leach अगर वो खेलते हैं तो मैं आपको जरूर रिकमेंड करूंगा, टर्न एंड बाउंस की वजह से, प्लस वेस्ट इंडीज की जो आदत है स्पिनर्स को विकेट को देने की वजह से, ठीक है, ये लीच भी डिफरेंशियल बन सकते हैं। अगर आप देखोगे इस ग्राउंड पे दोस्तों दस मैच हुए हैं, वेस्ट इंडीज तीन जीता है, देखो दस के दस में वेस्ट इंडीज खेला था, दो हारा है दोनों इंडिया से, और पांच उनके ड्रॉ हुए हैं। ये मैच में क्या है, कई बार यहाँ बारिश भी हो जाती है, लेकिन बारिश से ज़्यादा ये रीज़न रहा है कि फोर्थ इनिंग्स में भी टीम्स संभल जाती हैं, तो यहाँ पे मैचेस काफ़ी आपको ड्रॉ देखने को मिल रहे हैं, लगभग आधे, which is आज की डेट में काफ़ी ज़्यादा परसेंटेज ऑफ मैचेस, ठीक है, फिफ्टी परसेंट मैचेस इस ग्राउंड पर ड्रॉ हुए हैं अभी तक। तो ये कुछ हम मैचेस देखते हैं। लास्ट मैच श्रीलंका का और वेस्ट इंडीज़ का हुआ था, ड्रॉ गया था मैच, वेस्ट इंडीज़ ने किए थे तीन सौ चौवन, श्रीलंका टू फिफ्टी एट, वेस्ट इंडीज़ दो सौ अस्सी पे चार डिक्लेयर, श्रीलंका वन नाइन्टी थ्री। आप देख रहे हो सेकंड इनिंग्स में नॉर्मली टफ होता है खेलना, यहाँ पे रन्स बन गए थे, उल्टा हुआ था, ठीक है। तो ऐसे टेस्ट मैचेस मुझे पसंद नहीं है जहाँ पे रिजल्ट ना आए, क्योंकि वो आप देखोगे फैंटेसी में भी उतना मज़ा नहीं आता। अभी आप पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया का मैच ले लो, अगर आप देखोगे ना मेरी वीडियो, मैंने क्लियरली बोल दिया था ये मैच खेलने वाला है ही नहीं, डेड विकेट है, रन ही रन होने हैं, और आप देख लो क्या हो रहा है, ठीक है, हेल्प ही नहीं है कुछ। तो वैसी विकेट्स का कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन एटलीस्ट उससे तो ये मैच बेहतर जाना चाहिए, because इस विकेट में कुछ तो है फास्ट बॉलर्स के लिए। प्लस एंडरसन ब्रॉड मिसिंग है, लेकिन इंग्लैंड की टीम अभी भी मैं थोड़ा स्लाइट फेवरेट मानूंगा क्योंकि अच्छी टीम है। इनफैक्ट इवन वेस्ट इंडीज़ भी अच्छी है, खराब नहीं है, बॉलिंग दोनों टीम्स की तगड़ी है। विकेट्स छब्बीस में से तेईस फास्ट, तीन स्पिन गई थी इस मैच में।
और इस मैच में भी आप देखोगे अगर इसके अगले में इनफैक्ट तो श्रीलंका 169, वेस्ट इंडीज 271, सेकेंड इनिंग्स में फिर भर के रन। तो यहाँ उल्टा जा रहा है मैचेस, आप देख रहे हो टेस्ट मैचेस में सेकंड इनिंग्स में रन नहीं बनते, पिछले दो मैच देख लो इस ग्राउंड पे। हालांकि अब विकेट कैसी होगी वो आज मैच के टाइम पता लगेगा, बट लास्ट कुछ मैचेस ऐसे गए हैं। चौंतीस में से पच्चीस फास्ट को, सात स्पिन, तो फास्ट ने डोमिनेट किया है। और यहाँ देखोगे क्रेग ब्रेथवेट लास्ट मैच में मैन ऑफ द मैच थे, एक सौ छब्बीस और पचासी की innings. Kyle Mayers forty nine fifty five plus दो विकेट, होल्डर ने तीस इकहत्तर और दो विकेट, ठीक है। ये फर्स्ट इनिंग्स और सेकंड इनिंग्स के रन है 49 और 55, ऐसे ही हर प्लेयर के लिखे हैं, ठीक है। उससे पिछला मैच इंडिया ने वेस्ट इंडीज को हराया था, India 297, West Indies 222, India 343 for 7। वही काम सेकंड इनिंग्स में ज़्यादा रन कर दिए, रहाणे मैन ऑफ द मैच बने थे इस मैच में, ठीक है। और वेस्ट इंडीज़ ने हंड्रेड पे ऑल आउट कर दिया, बाकी वेस्ट इंडीज़ को हंड्रेड पे ऑल आउट कर दिया कहना चाहिए। देन सैंतीस में से उनतीस फास्ट को विकेट थी, बुमराह ने आई थिंक फाइव पर लिया था सेकंड इनिंग्स में, बहुत तगड़ा, ठीक है। तो पिछले तीन मैच में सतानवे में से सेवेंटी सेवन विकेट फास्ट को, फास्ट को क्लियर या एडवांटेज है। स्पिनर खेलता ही एक एक था, अब जैसे इस मैच में इंडिया ने अश्विन खिलाया ही नहीं था, केवल जडेजा खेले थे, तो विकेट कहाँ आएगी स्पिनर को। रोस्टन चेज इस बार इसको यहाँ पे स्क्वाड में नहीं है वेस्ट इंडीज़ के, जो उनकी बहुत बड़ी गलती है, बिकॉज रोस्टन चेज ने इस मैच में बहुत अच्छा किया था, रोस्टन चेज को नहीं छोड़ना चाहिए था वेस्ट इंडीज़ को। सो ये उनकी गलती है, बट अब क्या कर सकते हैं, वेस्ट इंडीज़ की टीम मैनेजमेंट है, मेरी तो है नहीं। इस वेन्यू पे आप प्लेयर्स देख लो किसने अच्छा किया। अब मैंने आपको बताया वेस्ट इंडीज़ यहाँ दस मैच खेली है, इंडिया यहाँ दो मैच खेली है, इंग्लैंड खेली ही नहीं, तो आपको वेन्यू स्टेट्स में केवल यहाँ वेस्ट इंडीज़ के ही प्लेयर मिलेंगे, क्योंकि इंग्लैंड खेली नहीं मैच इस ग्राउंड पे। क्रेग ब्रेथवेट ने सात मैच में यहाँ फाइव फोर्टी सेवन की फोर्टी फाइव की एवरेज से तेरह इनिंग्स में उनके दो शतक दो अर्धशतक हैं, तो क्रेग ब्रेथवेट तो इन मेन बल्लेबाज रहेंगे। होल्डर देखोगे सात मैच में चार सौ ग्यारह रन पैंतालीस के एवरेज से एक शतक एक अर्धशतक है, ठीक है, तो होल्डर भी काम के प्लेयर हैं, ठीक है। काइल मायर्स देखोगे दो इनिंग्स में दो सौ एक, उनके दो अर्धशतक हैं यहाँ पे। यहाँ पे ब्लैकवुड का एक्चुअली एक ही शतक है, लेकिन वो एक सौ बारह नबाद की बहुत टेरिफिक इनिंग्स थी, उसके अलावा ज़्यादा रन नहीं है। कैम्बेल ने यहाँ चार मैच में एक सौ छप्पन किए हैं, ओपनिंग करेंगे, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, बाईस की एवरेज है। नकुरमा बोनर का रिकॉर्ड देखो, सबसे बढ़िया प्लेयर मुझे नकुरमा बोनर लगे रिकॉर्ड के हिसाब से, दो ही मैच खेले हैं, तीन ही बल्लेबाजी आई है इनकी, उसमें वन फोर्टी फोर की है इन्होंने, इंक्लूडिंग आई थिंक एक सौ पंद्रह की इनिंग्स इनकी। इनकी इकलौती जो हंड्रेड है, इकलौती ही हंड्रेड है इनकी टेस्ट मैचेस में, इसी ग्राउंड पे आई है। नकुरमा बोनर आपको वो याद करा दूं, वही प्लेयर है जिनके लिए मैं बोलता था पता नहीं क्यों वेस्ट इंडीज इनको इंडिया लेके आई है, अगर तो खिला नहीं रही, ओडीआई में मौके ही नहीं दिए, क्योंकि ये विकेट नहीं देते प्लेयर अपने, और थोड़ी सी बॉलिंग भी कर लेते हैं, बट उससे आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखना, बल्लेबाजी से रखना। केमार रोच के ये आठ मैच में एक सौ सत्रह रन है, ये केमार रोच का दिखाता है कि केमार रोच भी थोड़े बहुत रन लगा लेते हैं, ठीक है, तो ये रोच का एडवांटेज है। और बॉलिंग में केमार रोच देख लो, सात मैच में थर्टी नाइन, तो कॉकरोच भैया को, केमार रोच भैया को छोड़ नहीं सकते, क्योंकि वो कहीं ना कहीं यहाँ पे काम आ सकते हैं। हालांकि मैं क्या छोड़ूंगा, एक स्पॉइलर अलर्ट दे देता हूँ केमार रोच अभी मेरी टीम में नहीं है, लेकिन क्यों अभी आप देखोगे, ठीक है। और उनकी जगह किसको लिया है, वो वेस्ट इंडीज़ के डिफरेंशियल बॉलर बन सकते हैं, and I am not talking about Alzarri Joseph, ठीक है। तो होल्डर सात मैच में बाईस विकेट, शेनन गैब्रियल छह मैच में पंद्रह, लेकिन शेनन गैब्रियल डिक्लेयर कर दिए गए हैं कि इस मैच में नहीं खेलेंगे। अल्जारी जोसेफ तीन मैच में आठ, काइल मेयर्स दो मैच में चार विकेट। हेड टू हेड की बात कर लेते हैं, आपस में जब इंग्लैंड वेस्ट इंडीज खेली है, देखो बेन स्टोक्स ने बारह मैच में नाइन फिफ्टी थ्री की है और फिफ्टी थ्री की ही लगभग एवरेज लगा लो, फिफ्टी टू पॉइंट नाइन है, दो शतक पांच अर्धशतक। रूट तो भैया हर बार रन में आते हैं, चौवन की एवरेज, तीन शतक पांच अर्धशतक। ब्रेथवेट ने, जो यहाँ पे कार्लोस ब्रेथवेट नहीं है, क्रेग ब्रेथवेट है, ठीक है, नॉट रिमेंबर द नेम, बारह मैचेस में सात सौ तिरासी, चौंतीस की एवरेज से दो शतक, तीन अर्धशतक। ब्लैकवुड नौ मैच में सात सौ नौ, काली लक्कड़ ने बहुत बड़े रन किए हैं यहाँ पे, मजाक की बात थी, ठीक है। Blackwood is a great player और ये काफ़ी तेज़ खेलते हैं। इनकी जो हंड्रेड है इस ग्राउंड पे एक सौ बारह नबाद की थी, ठीक है। हेड टू हेड में जो इनकी हंड्रेड है वो पता है कहाँ पे थी, इंग्लैंड में जो सीरीज हुई थी। तो ध्यान रखना, Blackwood is a player who can actually score some good run, differential बन सकते हैं। बॉलिंग में केमार रोच तेरह मैच में पचास विकेट, शिनॉन गैब्रियल ग्यारह मैच में पच्चीस विकेट, जेसन होल्डर ग्यारह मैच में तैंतीस विकेट, बेन स्टोक्स बारह मैच में इकतीस विकेट, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों वेस्ट इंडीज़ की अगर हम बात करें, हर एक प्लेयर का यहाँ पे अगर हम देखेंगे रोल तो ये आपके सामने है। लेफ्ट हैंडेड टीम में कौन है, काइल मायर्स, जॉन कैम्बेल, उसके अलावा राइट हैंड डोमिनेटेड यहाँ पे टीम है। तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स इसीलिए जो आपके काम आ सकते हैं, लीच आ सकते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रख के चलना। बाकी इनके पास भी left arm spinner Veerasammy Permaul है जो मोस्ट लाइकली इस मैच में खेलेंगे। हालांकि आपको बता देता हूँ बत्तीस वर्षीय है और काफ़ी ज़्यादा गयाना के लिए क्रिकेट खेले हैं, प्लेयर अच्छे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से फास्ट बॉलर्स पर थोड़ा ज़्यादा विश्वास रखना चाहिए, ठीक है। क्रेग ब्रेथवेट ओपनिंग पे आएंगे जॉन कैम्बल के साथ जो कि लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, देन नकुरमा बॉनर आएंगे, काइल मायर्स आएंगे। ब्लैकवुड और मायर्स में से कोई भी ऊपर भेजा जा सकता है। ब्लैकवुड पास बहुत अच्छे स्ट्रोक्स हैं, तेजी से खेलते हैं, ये एडवांटेज है, ठीक है। लेकिन देखो लेफ्ट हैंडेड यहाँ पे कैम्बल के बाद केवल काइल मायर्स है, तो मैं हैरान नहीं होऊंगा ब्लैकवुड को ऊपर भेज दिया जाए और मायर्स को थोड़ा बचा के रखा जाए लेफ्ट हैंडेडनेस, ताकि यहाँ पे मिडल ऑर्डर में ज़्यादा रहे। देन होल्डर है, जोशुआ डिसिल्वा है, अल्जारी जोसेफ, केमार रोच, वीरासामी परमोल और जेडन सील्स। दोस्तों जेडन सील्स वो डिफरेंशियल प्लेयर है जिनकी मैं बात कर रहा था, अपने करियर में साउथ अफ्रीका को भी तंग कर चुके हैं डेब्यू पे ही। विकेट टेकर बॉलर है, काफ़ी तारीफ भी हुई और तारीफ होनी भी चाहिए क्योंकि भैया बहुत बड़ी बड़ी विकेट्स भी निकाली हैं अपने छोटे से करियर में। अभी नीचे आपको दिखाऊंगा, बट इनका bowling attack Alzarri Joseph, Kemar Roach जो कि टेस्ट में काफ़ी ज़्यादा अच्छा करते हैं, Jayden Seales, of course Jason Holder and if required Kyle Mayers भी हैं, तो टीम में काफ़ी बॉलिंग ऑप्शंस भी हैं। वेस्ट इंडीज़ के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, हर एक प्लेयर का टेस्ट रिकॉर्ड आपको दिख रहा है। जोशुआ डिसिल्वा की आपको एवरेज जरूर कम मिल रही है, ऑफ लेट परफॉर्मेंस अच्छा है, प्लस विकेट इजीली नहीं देते। अब इनकी एवरेज क्यों कम है, आप देखो इनका जो ऑर्डर रहा है वो सिक्स डाउन तक रहा है। इस मैच में फाइव डाउन जरूर है, लेकिन नॉर्मली उनका ऑर्डर सिक्स डाउन रहा है होल्डर के भी बाद। अब उसके बाद आ जाते हैं बॉलर्स, और इनके बॉलर्स भी वेस्ट इंडीज़ के टिकने की कोशिश ही नहीं करते कि मारोज थे या कोई भी होते हैं उड़ाने लग जाते हैं आते ही। ये रीज़न है कि जोशुआ को भी लास्ट में उड़ाना ही पड़ता है और वो विकेट दे बैठते हैं। अगर आपको याद होगा श्रीलंका में इन्होंने बहुत अच्छा खेला था और काफ़ी ज़्यादा स्पिनर्स को टैकल किया था। फास्ट बॉलर्स को ये कई बार विकेट दे जाते हैं, ये बात है। देन क्रेग ब्रेथवेट हैं, क्रेग ब्रेथवेट के काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, बत्तीस की एवरेज पे मत जाओ, रिसेंट परफॉर्मेंस पे जाओ। करियर की स्टार्ट में थोड़ा अच्छा नहीं किए थे, लेकिन now he is the best player आप कह सकते हो वेस्ट इंडीज़ की बल्लेबाजी लाइनअप में। नौ शतक से ही अंदाज़ा लगा लो, इतने शतक आपको इनके टोटल नहीं दिखेंगे। लगभग आप देखो टोटल एक और तीन चार शतक, पाँच, पाँच और दो सात आठ, और यहाँ पे अकेले ब्रेथवेट के नौ, समझ सकते हो इससे। Nkrumah Bonner only nine matches but already एक सेंचुरी, थ्री हाफ सेंचुरीज है, इसी ग्राउंड पे सेंचुरी है, किसी का चालीस का एवरेज नहीं है इनकी टीम में। नकुरमा बॉनर ऐसे इकलौते प्लेयर हैं जिनका चालीस का एवरेज है। देन ऑब्वियसली यहाँ ब्लैकवुड हैं, शमारा ब्रुक्स कम नहीं है, इनफैक्ट शमारा ब्रुक्स एक्चुअली खेल भी सकते हैं। सो टीम अगर शमारा ब्रुक्स को खिलाना चाहे तो यहाँ नंबर थ्री पे खिला सकती है। सो ये चीज़ देख के चलना, I am not so sure यहाँ पे ब्रुक्स खेलते हैं कि नहीं, बट चांसेस हैं बिकॉज इनका ओडीआई फॉर्म अच्छा रहा है ब्रुक्स का।
जेसन होल्डर यार आप कंपेयर ही नहीं कर सकते, तीस का एवरेज ही आपको दे देते हैं, बॉलिंग में बहुत अच्छा दे देते हैं, जेसन होल्डर बहुत लाजवाब खिलाड़ी हैं। काइल मायर्स हैं जो कि बॉलिंग अच्छी कर लेते हैं, साथ में रन्स भी आपको देते हैं, पैंतीस का एवरेज है, शतक भी लगा चुके हैं, वो भी आई थिंक बेस्ट इनिंग्स थी अगर आपको याद होगा बांग्लादेश के आगे डबल सेंचुरी फोर्थ इनिंग्स में, ठीक है। केमार रोच दो सौ इकतीस विकेटें, ऑब्वियसली इनके काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। अल्जारी जोसेफ सत्रह में चालीस, जेडन सील्स जैसे मैंने बताया कि करियर में खेले कम है लेकिन चार मैच में सोलह विकेटें दोस्तों कम नहीं है, अच्छे अच्छे स्टैट्स है, साउथ अफ्रीका के आगे भी अच्छा किया था। देन दोस्तों अब हम बात करेंगे एंडरसन फिलिप की। देखो 16 मैच में चौंसठ first class wickets, recently Trinidad के लिए खेले हैं, इतना अच्छा खेले हैं भैया, आठ आठ विकेट मैच में निकाली हैं, एक एक इनिंग्स में निकाली हैं इनफैक्ट। सो ये player Anderson Phillip could be the X factor अगर उनको मौका दे दे, जो कि मुझे थोड़े कम चांसेस अभी दिख रहे हैं, ठीक है। इंग्लैंड की बात करते हैं अब, इंग्लैंड की बात क्या करेंगे, इंग्लैंड में यहाँ पे बारह प्लेयर का स्क्वाड अनाउंस हो गया है जिनमें से ग्यारह ही खेलेंगे। तो पहले तो वो प्लेयर बताता हूँ जो खेलेंगे नहीं। तो यहाँ पे आपको ओले पोप इस मैच में नहीं खेलते दिखेंगे, ठीक है। ओले पोप के अलावा यहाँ पे आपको साकिब महमूद खेलते दिख सकते हैं। ओले रॉबिन्सन इंजर्ड हो गए हैं, मैथ्यू फिशर भी बाहर है, मैट पार्किंसन भी। तो जो मैंने कट किए उनको तो आपको लेना ही नहीं है। एलेक्स लीस करेंगे इनके लिए ओपनिंग, यॉर्कशायर के प्लेयर हैं, left hand batsman, team select करते हुए बताऊंगा। जैक क्रॉली करेंगे ओपनिंग, साथ में जो रूट, डैन लॉरेंस जो कि प्रैक्टिस मैच में धूम मचा के आ रहे हैं, then Ben Stokes, Jonny Bairstow, Ben Foakes actually wicket keeping करेंगे, नॉट जॉनी बेस्ट्रो। टीम चाहे एक्स्ट्रा बॉलर तो बेन फोक्स को बाहर रख के साकिब महमूद को खिला सकती है, बट इसके चांसेस कम हैं, ठीक है, because already Woakes, Overton, Mark Wood fast bowling करेंगे। Fourth bowler if needed Ben Stokes हैं, एंड स्पिनर तो इनके पास जैक लीच है ही, तो चार पेसर्स भी हैं और जैक लीच भी, ठीक है। इंग्लैंड के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आपको दिख रहे हैं, ईच एंड एवरी प्लेयर का टेस्ट रिकॉर्ड जो जो खेले हैं, अदरवाइज एफसी यानी फर्स्ट क्लास रिकॉर्ड, ठीक है। जॉनी बेस्ट्रो अच्छा एवरेज चौंतीस का, सात शतक भी है, रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है, प्रैक्टिस मैच में हंड्रेड करके आए हैं, प्रैक्टिस मैच का स्कोर्स नीचे अभी दिखाऊंगा जो वेस्ट इंडीज के ए के आगे आप समझ लो खेले हैं ये, ठीक है, West Indies president invitational eleven के आगे। बाकी यहाँ पे इससे पहले भी जॉनी बेस्ट्रो ने आई थिंक जो ऑस्ट्रेलिया के सामने सीरीज खेल के आए हैं, इकलौते ही सेंचुरियन रहे हैं फ्रॉम इंग्लैंड टीम, ठीक है, तो ये ध्यान रखना, इकलौते ही रहे थे। बेन फोक्स आठ मैच में चार सौ दस रन, इकतीस के एवरेज से, एक शतक एक अर्धशतक है, प्लेयर ये भी अच्छे हैं, टेक्निकली साउंड प्लेयर हैं। इफ यू रिमेंबर ये इंडिया सीरीज खेलने आए थे, स्पिनर्स के आगे खड़े रहते थे, विकेट नहीं देते थे। अब ये नहीं होगा, अच्छे रन करेंगे, अब फास्ट बॉलर है सामने, अब ठीक है, अब वेस्ट इंडीज में है, स्पिनर्स के आगे इंग्लैंड को बहुत मुश्किल हो रही थी, ठीक है। देन जो रूट है, जो रूट ने किए हैं फोर्टी नाइन के एवरेज से रन, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड रन भैया कम नहीं है, एक सौ चौदह मैच में छियानवे सौ रन। तो तीन टेस्ट मैचेस में अगर ये चार सौ रन कर देते हैं, माइलस्टोन दस हज़ार is a very big milestone, ठीक है, किसी भी प्लेयर के लिए। बाकी भैया रिकॉर्ड इज अनकम्पेरिजेबल, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, कंपेरेबल ही नहीं है, फोर्टी नाइन की एवरेज ईजिली लाजवाब प्लेयर हैं, ठीक है। बॉलिंग में विकेट निकाल लेते हैं, प्रैक्टिस मैच में निकालिए, बट आई डोंट थिंक कि अभी करेंगे बिकॉज ऑलरेडी डैन लॉरेंस भी हैं जो बॉलिंग कर लेते हैं, ठीक है, पार्ट टाइम स्पिन की जरूरत पड़ी तो। बाकी ओले पोप खेलेंगे नहीं, एलेक्स लीस का फर्स्ट क्लास रिकॉर्ड है, ठीक है, जो डोमेस्टिकली अट्ठाईस मैच में सात हज़ार के करीब रन है, चौंतीस के एवरेज से, सत्रह सेंचुरी, छत्तीस half century, left handed batsman है। बेन स्टोक्स और वोक्स काफ़ी क्रूशल ऑलराउंडर्स हैं, वोक्स बॉलिंग से ज़्यादा, बेन स्टोक्स बल्लेबाजी से ज़्यादा। हैविंग सेड दैट दूसरे काम भी ये कर लेते हैं।
बॉलिंग में दोस्तों मार्क वुड 25 में इक्यासी विकेट, लीच 19 में 68, रॉबिन्सन will not play, नहीं तो रॉबिन्सन मेरी फर्स्ट बॉलिंग पिक रहती। ओवरटन 6 में 17। वेस्ट इंडीज में थोड़ा सा I am not so sure Overton और वुक्स कितनी अच्छी बॉलिंग कर पाएंगे, बट दे आर क्रूशल, उनको छोड़ नहीं सकते। Matt Fisher, Saqib Mahmood, Matt Parkinson ये मैच में नहीं खेलेंगे। साकिब महमूद जरूर 12 में नेम किए गए हैं, तो उनका एक बार हम स्टैट देखें, 26 मैच में 70 विकेटें। हमेशा मैं यही बोलता हूँ, टॉल लैंकी फास्ट बॉलर काफ़ी टॉल हैं, इनको पेस बाउंस अच्छा मिल सकता है इस ग्राउंड पे, और जेडन सील्स का जो एडवांटेज है वही साकिब महमूद भी निकाल सकते हैं। प्रैक्टिस मैच में इंग्लैंड के प्लेयर्स ने क्या किया, एलेक्स लीस पैंसठ और 10 रन दो इनिंग्स में, जैक क्रॉली 62 और 34, रूट ने एक ही इनिंग्स में खेला चौवन प्लस एक विकेट, डैन लॉरेंस तिरासी और अड़तालीस और दो विकेट। तो डैन लॉरेंस के लिए सबसे अच्छा रहा test match. Of course Jonny Bairstow 106 नाबाद एक इनिंग्स में, बेन स्टोक्स के लिए बल्लेबाजी में केवल 11 और 19 प्लस दो विकेट, बेन फोक्स 25 और 44 नाबाद, ठीक है, Woakes 49 not out and 17 over पहली इनिंग्स में किए जीरो विकेट। अगली इनिंग्स में आठ आठ ओवर किए एक विकेट। ओवरटन ने पहली इनिंग्स में 16 ओवर जीरो विकेट, दूसरी इनिंग्स में सात not out plus आठ ओवर किए दो विकेट। Then Jack Leach जिन्होंने छह विकेट निकाले थे। This is why I say West Indies की आदत है स्पिनर्स को विकेट दे देना। सो, दोस्तों जब हम विकेट कीपिंग सेक्शन को देखेंगे, Jonny Bairstow, Joshua da Silva, Ben Foakes, all these are good players. Wicket keeping कौन करेगा? विकेट कीपिंग जोशुआ डी सिल्वा और बेन फोक्स। अब बल्लेबाजी में बेस्ट कौन कहेंगे हम? ऑब्वियसली जॉनी बेस्ट्रो। ये प्रॉब्लम आ रहा है विकेट कीपिंग सेक्शन में and there is small cred issues. तो अभी हम विकेट कीपिंग में सिलेक्शन नहीं कर रहे, बाकी की टीम पे चलते हैं, क्रेड रहे तो हम हंड्रेड परसेंट यहाँ पे बेस्ट्रो को प्रेफर करेंगे, ठीक है। तो अभी उनके बारे में बात करते हैं जो आगे बल्लेबाजी सेक्शन में। Joe Root number one choice from England, छोड़ नहीं सकते, मेन प्लेयर है टीम के, जरूरत पड़ने पे ऑफ स्पिन भी कर लेते हैं, स्लिप्स में आपको कैचिंग करके देंगे। So Root is a player जो आपको नहीं छोड़ने हैं। Kraigg Brathwaite obviously best player from West Indies in बल्लेबाजी सेक्शन, बल्लेबाज बहुत अच्छे हैं, रिस्क लेकर ड्रॉप कर सकते हो, बट अभी मतलब नहीं बन रहा क्योंकि वेस्ट इंडीज में मैचेस हैं, इंग्लैंड में होते तो ज़्यादा रिस्क ले सकते थे। सो ब्रेथवेट के बाद यहाँ ब्रूक्स काफ़ी लोगों ने लिया, I am not so sure वो खेलेंगे कि नहीं, मैं पहले क्लियर कर दूं। देर आर चांसेस वो खेल जाएं, but that is not hundred percent sure, ठीक है। तो ब्रूक्स को छोड़ते हुए मैंने जैक क्रॉली को अभी प्रेफर किया है, जो कि प्रैक्टिस मैच में भी अच्छा किया है, इंग्लैंड के लिए एग्रेसिव नेचर के प्लेयर हैं। ऑलरेडी मैं आपको बता दूं कि जैक क्रॉली काफ़ी हद तक कह सकते हो कि इंग्लैंड के काफ़ी आगे के फ्यूचर के ओपनर की बात चल रही है कि इनको ओपनिंग करवाई जाए। तो जैक क्रॉली मुझे तो लग रहा है कि अच्छे रहेंगे, मैंने इनको रखा है। आप पास क्रेडिट के इश्यूज आएंगे तो आप यहाँ ब्लैकवुड खेलते हैं तो ब्लैकवुड तो खेलेंगे ही, ठीक है, ब्लैकवुड को ले लेना। ब्रूक्स खेलते हैं तो ब्रूक्स को भी ले सकते हो क्योंकि ब्रूक्स भी टेक्निकली साउंड प्लेयर हैं, ठीक है। और मैच कहाँ पे है? नॉर्थ साउंड एंटीगुआ में, ये क्या है? टेक्निकली साउंड है, ठीक है। Then Dan Lawrence है दोस्तों, प्रैक्टिस मैच में साठ रन भी किए, चालीस भी किए, दो विकेट भी ली, आई थिंक अस्सी प्लस चालीस इनफैक्ट मैंने आपको दिखाया था। Yes, eighty three, forty eight and two wickets. तो डैन लॉरेंस का भी ध्यान रखो भैया, डिफरेंशियल बन जाएंगे। नकुरमा बोनर पता है क्यों मुस्कुरा रहे हैं? क्योंकि मैं हर वीडियो में उनकी तारीफ करता हूँ, लेकिन वेस्ट इंडीज़ वालों को मौके नहीं देने उनको। मुझे नहीं समझ आया था क्यों ओडीआई सीरीज में इंडिया में इनको मौका नहीं दिया था, जबकि इंडिया लेके आए थे।
ओले पोप खेलेंगे नहीं, एलेक्स लीस मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि फाइनली इंग्लैंड के लिए खेलेंगे and as opener left handed batsman आपको खेलते दिख जाएंगे लीस। रिसेंट परफॉर्मेंसेज उनके क्लब लेवल पे काफ़ी अच्छे रहे हैं, इनफैक्ट जो काउंटी चैंपियनशिप रहती है, this is why he is here. Wicket easily नहीं देते, टेक्निकली साउंड प्लेयर, स्लो खेलते हैं। आप देखोगे जब तक यहाँ पे क्रॉली के चालीस रन हो जाएंगे, अगर दोनों टिकते हैं तो लीस के पंद्रह बीस ही होंगे, लेकिन ये विकेट नहीं देते। जॉन कैम्बेल हैं, ओपनिंग करेंगे, बट मैं उतना रिकमेंड नहीं करूंगा, ठीक है। ऑलराउंडर्स में I have straight forward picks, Holder, Stokes, Woakes, कोई सोचने की जरूरत ही नहीं है। स्टोक्स वोक्स ऐसा नहीं लगता भाई भाई हैं, ठीक है, ठीक है। स्टोक्स करेंगे फास्ट, वोक्स करेंगे फास्ट, होल्डर करेंगे फास्ट, तीनों बल्लेबाजी भी करेंगे। फोर डाउन पे आप कर सकते हो होल्डर को एक्सपेक्ट, थ्री डाउन पे बेन स्टोक्स को, फाइव से सिक्स डाउन पे, इनफैक्ट सिक्स डाउन ही वोक्स का, ठीक है, क्योंकि फोक्स ऊपर आएंगे। अरे फोक्स, स्टोक्स, वोक्स सब भाई भाई हैं, cric11forecast, रोक्स है ना, सब कैसे राइम कर रहे हैं। बाकी यहाँ पे आपको मैं ये बताना चाहूँगा, होल्डर आपके लिए सी की ऑप्शन भी है, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी, बिकॉज ये स्लिप में फील्डिंग करेंगे, बॉलिंग आपको पूरी देंगे, रन आपको कर सकते दे सकते हैं। इस ग्राउंड पे होल्डर का रिकॉर्ड थोड़ा सा वेस्ट इंडीज़ के बाकी ग्राउंड्स के मुकाबले फीका रहा है, but Holder being Holder, I have to hold him in my team, ठीक है। स्टोक्स भी आ गए, बॉलिंग कितनी करेंगे not so sure, but practice match में सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग करी थी, अच्छी अच्छी बॉलिंग करी थी, ठीक है, सो मैंने रखा है टीम में। काइल मायर्स हैं, देखो काइल मायर्स भी कुछ ओवर कर सकते हैं, बल्लेबाजी इनकी मेन है, इनको बल्लेबाजी से मेन मानो। हालांकि लास्ट में जो इस ग्राउंड पे खेले थे दोनों इनिंग्स में एक एक विकेट भी लेके गए थे, पचास भी करके गए थे, सो नॉट बैड ऑप्शन, ठीक है। ये डब्ल्यू को क्या हो गया मेरे, ठीक है, कल से प्रॉब्लम नहीं आएगी इसमें क्योंकि रिकॉर्डिंग अच्छी जगह होने वाली है, ठीक है, तो ये चीज़ देख के चलना। काइल मायर्स भी आपको आते हुए दिखने वाले हैं। अभी दोस्तों बॉलिंग में मतलब अच्छा करते दिख सकते हैं। बॉलिंग में मैंने क्या किया है, पहली मैं प्रेफरेंस वाइज चूज़ करूंगा क्योंकि मैंने आपको उस दिन भी बताया था लेट्स चूज़ जो मेरी पहली चॉइस है। My first choice in bowling section is actually Craig Overton, ठीक है। क्रेग ओवरटन को मैंने ले लिया है बिकॉज ये थोड़ी बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, रिस्क है वैसे। फर्स्ट चॉइस आप मार्क वुड को ही मानो, ठीक है, सच बताऊं तो मार्क वुड को भी फर्स्ट चॉइस मान ही सकते हो बिकॉज मेन फास्ट बॉलर है। सेकंड चॉइस में आप ओवरटन और अल्जारी को रख लो, दोनों थोड़ी सी बल्लेबाजी कर लेते हैं, ये एडवांटेज है। जोसेफ भी स्ट्रोक्स लगा लेते हैं, ओवरटन भी। अब आप देखोगे मेरे पास 17.5 क्रेड है, अगर मैंने बेस्ट्रो ले लिया, I have to take eight cred player, Anderson Phillip खेल गए तो ओके, वरना मैं लीस को तक नहीं ले सकता क्योंकि मेरे पास इंग्लैंड के ऑलरेडी सात प्लेयर है। This is the reason I have to go to Joshua da Silva और बेन फोक्स, आप दोनों में से किसी को भी ले सकते हो। मैंने फिलहाल जोशुआ डिसिल्वा को लिया है, ये रिस्क है लेकिन it has to work because wicket keeper हैं, चार पांच catch is equal to fifty points, ठीक है। I am hopeful कि बेस्ट्रो जल्दी आउट हो जाए, this is all I can say, लेकिन मेरी फाइनल टीम में बेस्ट्रो रह सकते हैं। या फिर आप क्या कर सकते हो, क्रॉली को छोड़ा, दूसरे ओपनर एलेक्स लीस को लिया, फिर क्रेड ही क्रेड है, कोई दिक्कत नहीं है। इवन ब्रुक्स को ले लेते हो तो भी आप पास नाइन पॉइंट फाइव क्रेड आ जाएंगे यहाँ पे जॉनी बेस्ट्रो के लिए। सो प्लीज़ बल्लेबाजी में if you are taking Crawley then you will have to face this thing कि बेस्ट्रो को लेना मुश्किल होगा, ठीक है। देन यहाँ पे अब मेरे पास दोस्तों मैंने ले लिए, जब यहाँ पे जोशुआ डिसिल्वा मैं इजीली काइल मायर्स को ले सकता हूँ, बट केमार रोच जो बॉलिंग पूरी करते हैं, उन्नीस बीस की एवरेज से इस ग्राउंड पर रन भी कर रहे हैं। ओले एडवर्ड रॉबिन्सन खेलेंगे नहीं। डिफरेंशियल्स में हमारे पास जैक लीच है, मैं बहुत टेम्प्ट हुआ हूँ जैक लीच को या सील्स को लेने का। ये दोनों प्लेयर्स में से एक को मेरा गेम चेंजर बनाने का बहुत मन है, या मैं सोच रहा हूँ कि आपको मिनी जीएल में दोनों को भी दूंगा क्योंकि दोनों ही गेम चेंजर बनने वाले हैं। सील्स प्रेशर रहेगा सील्स पे क्योंकि इंग्लैंड के आगे उतना परफॉर्म कर पाएंगे, I am just doubtful, but इनका वेस्ट इंडीज़ में रिकॉर्ड अच्छा है। अगर आपने जेडन सील्स की बॉलिंग देखी है ना, इनको देख के लगता है यार ये विकेट निकालने वाले हैं। इनकी बॉलिंग ऐसी रही है, टेस्टिंग लाइन लेंथ आराम से बिना एफर्ट के ये बॉल बंदे के शोल्डर तक पहुंचा देते हैं, जो एक नैगिंग सी लेंथ होती है ना जहाँ पे एज लगने के चांसेस होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ देख के चलो, Jayden Seales could be the game changer. Guess what, अभी मेरी टीम में यहाँ पे जेडन सील्स ही हैं। लीच और सील्स में कंफ्यूज हूँ, अगर यहाँ इंग्लैंड का देखोगे स्पिनर वो काफ़ी डिफरेंशियल बन सकता है, तो ये चीज़ थोड़ा देख के चलना। मेरी टीम फिलहाल ये है, हाफ क्रेड बच रहा है, क्रॉली की जगह किसी को आप ले सकते हो और यहाँ पे उठा सकते हो ईजिली जॉनी बेस्ट्रो को, ठीक है। या जहाँ पे क्रेड इशू नहीं है तो प्लीज़ वहाँ जॉनी बेस्ट्रो को ही रखना, सेवन्थ प्लेयर इंग्लैंड के आ जाएंगे। मेरी ये टीम है जिसमें कैप्टनसी मैंने दी है होल्डर को, ठीक है। वाइस कैप्टनसी के लिए ऑप्शन है Chris Woakes, Ben Stokes, Joe Root. अगर आप बना रहे हो दो से तीन टीम तो यही चार प्लेयर्स में आप थोड़ा सा रोटेट कर सकते हो, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन में से भी मार्क वुड को आप वीसी ट्राई कर सकते हो। सो, मेरा कैप्टन मैंने जैसे बताया Jason Holder, vice captaincy Joe Root को है। आप वोक्स और स्टोक्स को भी दे सकते हो, Woakes, Stokes, Ben Foakes, cric11forecast Rocks, ठीक है, hopefully after this match. But match में ग्रैंडली खेलना, वीडियो आपने इतना कमेंट किया, अभी टेलीग्राम पे दिखाऊंगा कितने कमेंट आए हुए हैं आपके कि आप फोर्स हो गया वीडियो बनाने पे, बट इसका ये मतलब नहीं है टीम कॉपी करनी है। मेरा भी यहाँ पे कम खेलने का मन है, मैं ग्रैंड लीग में ज़्यादा खेलने वाला हूँ क्योंकि मेरे को इन सभी पे कैप्टनसी रोटेट करके वैसे लॉजिक से टीम बनानी है जो मैंने आपको सिखाई है कई बार, ठीक है। लोगों ने हमें वीडियो पे सब्सक्राइब नहीं किया यार, कि क्या बात हुई यार, मैं रोने लग जाऊंगा, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, मुझे नहीं पता, ठीक है। और ये सब्सक्राइब करके टेलीग्राम में तो जुड़ जाओ, कहाँ जा रहे हो, वेरीफाइड चैनल है टेलीग्राम पे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन टॉप के कमेंट में लिंक है। चलो कल इन्हीं टीम्स का वुमेन का मैच है, इंग्लैंड का, ठीक है, और वुमेंस डे आज, वीडियो देखना यार, प्रमोट करो वुमेंस डे को।